नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Dollar One Photography पर। मैं Mayank Saxena आज आप सभी के लिए लेकर आया हूं मेरा आज का नया lecture, जिसमें हम बात करेंगे inline function in C plus plus की। तो दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको मेरा ये आज का video अच्छा लगे तो मेरे video को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आज का टॉपिक है हमारा inline function in C plus plus, तो ये होता क्या है और इसकी जरूरत क्यों पड़ती है मैं आपको बताता हूं। देखिए, सबसे पहला तो इनलाइन फंक्शन क्या होता है इस पर बात करते हैं। इनलाइन फंक्शन के अंदर बेसिकली जो काम किया जाता है वो एक फंक्शन को इनलाइन बनाया जाता है। इनलाइन से मतलब एक लाइन के अंदर। जब आप किसी भी फंक्शन से पहले इनलाइन कीवर्ड का यूज करते हैं तो कंपाइलर उस कोड की, उस कोड की लाइंस को देख करके, उस कोड के रूल्स को देख करके इस बात को इंश्योर करता है कि उसे उस फंक्शन को इनलाइन बनाना है या नहीं। अब होता क्या है इसके अंदर, जब आप कोई भी फंक्शन लिखते हो तो फंक्शन जहां पर आप लिख रहे हो, आप फंक्शन के नाम से पहले इनलाइन कीवर्ड का यूज करते हो। इससे फायदा क्या होता है कि अगर आपका कोड छोटा है, लाइंस में कम है, तो आपका कंपाइलर उस फंक्शन को इनलाइन मान सकता है और उस फंक्शन को इनलाइन मानते हुए जहां जहां से उस फंक्शन को कॉल करवाया जा रहा है वहां वहां पर उस फंक्शन के कोड को पेस्ट कर देता है। किसके अंदर? एक एग्जीक्यूटेबल बाइनरी फाइल होती है उसके अंदर। तो देखिए, जैसा कि ये आपके सामने लिखा हुआ है, मैं इस सबको पूरे को पढ़ के नहीं बताने वाला हूं आपको, आ, मैं सिर्फ आपको बेसिक चीजें बताने वाला हूं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनलाइन फंक्शन क्या होता है, दूसरी चीज इनलाइन फंक्शन का यूज कैसे होता है वो अभी हम आगे एक प्रोग्राम के जरिए भी समझेंगे। अब इसमें कुछ फायदे होते हैं इस इनलाइन फंक्शन को यूज करने के और कुछ नुकसान भी होते हैं। फायदा क्या होता है मैं आपको बताता हूं। जैसे सपोज आपने एक प्रोग्राम लिखा, उस प्रोग्राम में क्या था कि आपकी नाइन्थ स्टेटमेंट पर आपने किसी फंक्शन को लिखा हुआ है। सपोज आपने लिखा इंट और add int a comma int b, और आपने इसके अंदर क्या करा, ये आपका टेंथ लाइन होगी, फिर इलेवेंथ होगी। इलेवेंथ लाइन पे आपने लिख दिया सपोज, सपोज आपने लिख दिया रिटर्न, और उसके अंदर आपने लिख दिया ए प्लस बी, ये ट्वेल्थ लाइन होने वाली है। अब हुआ क्या, आपने ये जो प्रोग्राम लिखा था ये लिखा था नाइन्थ लाइन से, लेकिन हुआ क्या कि जब आपने इसको कॉल करना शुरू करा मेन के अंदर कहीं, वो सपोज कोई लाइन नंबर था 256, अब होगा क्या, जब आप फंक्शन को कॉल करवाएंगे with the help of function name, जैसे आपने ए डी डी लिखा सिंपली और उसके अंदर आपने क्या करा, दो इंटीजर टाइप की वैल्यूज पास करवा दी फाइव कोमा सेवन, तो होगा क्या, ये जो काम है ये इस फंक्शन को कॉल करने वाला है। अब फंक्शन कॉलिंग के टाइम पर होगा क्या, इस लाइन 256 से आपका जो कर्सर होगा वो कर्सर जंप करेगा लाइन 9 पर, पहले 9 पर आएगा, फिर 10 पर आएगा, फिर 11 पर आएगा, 11 पर से मिलेगा रिटर्न ए प्लस बी। तो आपने जो वैल्यूज दी हैं फाइव कोमा सेवन, ये 5 और 7 का सम होगा जो कि 12 हो जाएगा, और फिर यहां से रिटर्न होगा ये लाइन 256 पर वापस। तो हो क्या रहा है बेसिकली, अ, 256 लाइन नंबर से नाइन्थ लाइन नंबर पर आना और नाइन्थ लाइन नंबर से 256 लाइन नंबर पर जाना। और ऐसा क्या होगा कि अगर आपने कई बार फंक्शन को कॉल कराया अपने मेन के अंदर से, तो बार-बार यही काम होने वाला है। तो जब ये काम होगा बार-बार तो आपका कर्सर जो है वो जंप करेगा। तो जब जंप करेगा उस केस में होगा क्या कि इसकी जो फंक्शन कॉलिंग की जो ओवरहेड है वो बढ़ जाएगा। अब ओवरहेड से क्या मतलब है वो बताते हैं। जैसे अगर आप बात करें, आप मार्केट से कोई सामान खरीदने जाते हैं तो मार्केट में आप कुछ पैसा देते हैं और पैसा देकर के सामान को लेते हैं। कंप्यूटर के अंदर जो आपका ये जो पैसा होता है ये बेसिकली रिसोर्सेज के माध्यम से होता है। अगर आपको कोई भी टास्क को करवाना है तो आपको उसके लिए कुछ पे करना पड़ेगा और वो पेमेंट जो होगा आपका वो होगा रिसोर्सेज के टर्म्स में। जैसे आपकी रैम वो लिमिटेड है, अगर बात की जाए आपकी, अ, प्रोसेसिंग पावर की तो वो भी लिमिटेड है। अब आपको क्या करना है, किसी टास्क को एग्जीक्यूट करवाना है या किसी फंक्शन को कॉल करवाना है तो जो आपकी रैम है या आपकी प्रोसेसिंग पावर है वो कहीं ना कहीं कंज्यूम होगी। तो इस वजह से होगा क्या, अगर आपके मल्टीपल प्रोग्राम्स रन हो रहे हैं और आपका एक प्रोग्राम अननेसेसरली ज्यादा मेमोरी ऑक्यूपाई कर रहा है सिस्टम से, तो कहीं ना कहीं आपकी बाकी जो प्रोसेसेस होंगी वो उस रिसोर्सेज के अभाव में, उस लैक ऑफ रिसोर्सेज की वजह से पेंडेंसी में चली जाएंगी, पेंडिंग हो जाएंगी। जब तक कि आपका ये वाला टास्क कंप्लीट नहीं होगा तब तक वो क्या होगा, जो आपका सिस्टम है उन सारी प्रोसेसेस को वेटिंग स्टेट में डाल देगा। तो इन सब चीजों से बचने के लिए हम क्या करते हैं, इनलाइन कीवर्ड का यूज करते हैं, इनलाइन फंक्शंस बनाते हैं। और इनलाइन फंक्शंस में क्या होता है, जब आप 256 लाइन पर किसी फंक्शन को कॉल करवा रहे हो और सपोज इस फंक्शन से पहले आपने लगाया हुआ था इनलाइन कीवर्ड, तो जब आप कंपाइल करेंगे अपने कोड को, कंपाइलेशन के टाइम पर होगा क्या, आपका कंपाइलर इस इनलाइन फंक्शन को ढंग से चेक करेगा कि क्या इसके अंदर जो चीजें हैं वो इनलाइन की प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई कर रही हैं। अगर कर रही हैं तो इसके अंदर का कोड जो होगा वो इस लाइन पर जाकर के पेस्ट हो जाएगा।
किसके अंदर? जो आपकी बाइनरी एग्जीक्यूटेबल फाइल होगी उसके अंदर। तो जब आप उसको अपने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे तो आपका ये जो कर्सर होगा ये जंप नहीं करेगा 256 से 9 की तरफ, बल्कि 256 वाले प्लेस पर ही इसको क्या मिल जाएगा कि इसको करना है फाइव प्लस सेवन, और ये डायरेक्टली अपना आंसर यहीं से डायरेक्टली प्रोसेस में चला जाएगा। तो ये इनलाइन फंक्शन के बारे में था। अब बात करी जाए अगर इनलाइन फंक्शन के, अ, प्रोज और कॉन्स की, यानी कि एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की, तो मैं आपको बताता हूं। देखिए, सबसे पहला काम तो ये जो एक, अ, प्रोसेस चल रही थी जंपिंग वाली कि 256 से 9 पर आया, फिर उसके बाद में 11 से वापस से 256 पर गया, तो इस सब में क्या होता है, इस सब में कॉस्ट लगती है। ये कॉस्ट जो लगती है, इस कॉस्ट में होता क्या है कि जो आपकी फंक्शन कॉलिंग होती है उसका ओवरहेड बढ़ जाता है। ओवरहेड से मतलब ये है कि बार-बार जब इस तरीके के, अ, फंक्शन की कॉलिंग होगी तो डेफिनेट सी बात है वो अपने फंक्शन पे जंप करेगा एग्जीक्यूट करवाने के लिए, और इस जंपिंग के अंदर जब बार-बार ये काम चलेगा तो आपका जो प्रोग्राम का ओवरहेड है, जिसमें फंक्शन कॉलिंग का ओवरहेड है, वो बढ़ जाएगा। तो ज्यादा ये आपका प्रोग्राम ज्यादा रैम ऑक्यूपाई करना शुरू कर देगा, प्रोसेसिंग पावर जो है वो ज्यादा कंज्यूम करने लगेगा। तो ये क्या करता है, इनलाइन फंक्शन इस काम को कम कर देता है, मतलब घटा देता है, रिड्यूस कर देता है फंक्शन कॉलिंग के ओवरहेड को। अब दूसरी चीज, जब फंक्शन कॉलिंग ओवरहेड कम होगा, यानी कि जंपिंग वाले स्टेटमेंट्स जो हैं या जंपिंग का जो काम है वो कम हो जाएगा, तो होगा क्या, आपका जो एग्जीक्यूशन का टाइम है प्रोग्राम के वो भी रिड्यूस हो जाएगा, वो भी कम हो जाएगा, मतलब कम समय में आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो जाएगा। और तीसरा क्या होता है, इसका बेसिकली, अ, यूज जो होता है वो एम्बेडेड, अ, जो सिस्टम्स होते हैं उसके अंदर भी किया जाता है, अगर आपका, अ, इनलाइन का जो कोड है वो एक छोटा कोड है। एक तो ये रहा आपके एडवांटेजेस का, जो जनरल एडवांटेजेस थे मैंने वो आपसे शेयर करे। एडवांटेजेस और भी होते हैं लेकिन मैंने आपको जनरल एडवांटेजेस शेयर करे हैं। अब बात की जाए इसके डिसएडवांटेजेस की, तो डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। सपोज हुआ क्या कि आपका ये जो फंक्शन है ये एक दूसरे सेगमेंट में है, जबकि आप जहां से कॉल करवा रहे हो वो दूसरे सेगमेंट का पार्ट है। अब जब आप क्या करोगे, अपने इनलाइन फंक्शन में कहीं कोई चेंज करते हो, जैसे सपोज मेरे इसमें गलती ये हो गई कि मैं ए प्लस बी कर गया और मुझे करना था ए माइनस बी, तो केवल मैं अपने इस वाले सेगमेंट को कंपाइल कर दूं, इस वाले पार्ट को कंपाइल कर दूं, उससे मेरे यहां पर आंसर में कोई भी चेंज नहीं आने वाला है। आंसर मेरा फाइव प्लस सेवन ही आएगा, मतलब ये एडिशन ही करेगा, सब्ट्रैक्शन नहीं करेगा, जबकि मैंने अपने इनलाइन फंक्शन में चेंज कर दिया और उसको कंपाइल भी कर दिया है। ये क्यों होगा? क्योंकि जब मैं कंपाइल करा होगा मैंने इस वाले पार्ट को, कंपाइलर ने तब ये देखा होगा कि जो इनलाइन फंक्शन है वहां से कोड को यहां पे पेस्ट कर दिया होगा। अब जो बाइनरी एग्जीक्यूटेबल फाइल बनी है उसको भी तो रिप्लेस करना जरूरी है, तो मुझे जितनी बार अपने इनलाइन फंक्शन को चेंज करना होगा, मुझे उसके जितने भी पार्ट्स हैं या जितने भी क्लाइंट्स हैं जहां से कि उसको कॉल किया जा रहा है इनलाइन फंक्शन को, उसको भी कंपाइल करना पड़ेगा, अदरवाइज मुझे गलत आंसर ही मिलेगा। ठीक है, तो ये क्या है, ये पहला डिसएडवांटेज है। और दूसरा डिसएडवांटेज ये होता है कि इसमें क्या होता है, कंपाइल टाइम बढ़ जाता है। कंपाइल टाइम क्यों बढ़ जाता है, आप खुद सोचिए। ये एक ऐड फंक्शन है, मैं इसको 10 बार 10 जगह से कॉल करवा रहा था, लाइन 256 से, लाइन सपोज मेरा 512 से, या मैं फर्दर और, अ, लाइन से इसको कॉल करवा रहा हूं, तो क्या होगा, हर जगह पर ये लाइन रिप्लेस हो जाएंगी। किससे, मेरे फंक्शन के साथ में, यानी फंक्शन का पार्ट जो है वो इसमें पेस्ट होगा। तो पेस्ट होगा तो अल्टीमेटली मेरे जो, अ, प्रोग्राम है उसकी लेंथ बढ़ेगी, और जब लेंथ बढ़ेगी तो जब कंपाइल करा जाएगा उसको तो कंपाइलेशन फाइल साइज के अकॉर्डिंग भी होता है। अब जब फाइल साइज जितना ज्यादा बड़ा होगा, जितने ज्यादा इंस्ट्रक्शंस होंगे, उतना ही ज्यादा कंपाइलेशन में टाइम लगने वाला है। तो कंपाइलेशन टाइम को ये बढ़ा देता है इनलाइन फंक्शन। तो मैंने आपको क्या करा, अभी दो चीजें बताई। पहली चीज एडवांटेजेस क्या होते हैं, दूसरी चीज डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि जो मॉडर्न कंपाइलर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो आपके इस इनलाइन को नहीं देखते। आपने इनलाइन लगा दिया है अगर किसी फंक्शन से पहले, तो वो ये इंश्योर करते हैं कि पहली चीज तो उस फंक्शन के अंदर कितने लाइंस के स्टेटमेंट्स लिखे गए हैं। अगर वो ज्यादा लाइंस के हैं तो वो इनलाइन एक्सेप्ट नहीं करता। हालांकि आपने इनलाइन लगा दिया है फंक्शन से पहले, फिर भी कंपाइलर उसको इग्नोर कर देगा। कंपाइलर उससे एक ऑर्डिनरी फंक्शन की तरह ही ट्रीट करने लगेगा अगर वो देखेगा कि आपके फंक्शन में बहुत ज्यादा लाइन के कोड्स हैं। बहुत ज्यादा लाइन के कोड्स को आप खुद सोचिए, अ, यहां पर ला करके जहां से कॉलिंग हो रही है, फंक्शन की कॉलिंग हो रही है, वहां पे लाके पेस्ट करने से जो आपके फाइल की, जो आपके प्रोग्राम की कॉम्पैक्टनेस है वो भी खराब होगी। तो कंपाइलर, जो मॉडर्न कंपाइलर है, जो ऑप्टिमाइजेशन को भी, अ, साथ लेके चलते हैं, वो इन सब चीजों को इग्नोर कर देते हैं। दूसरी चीज, मॉडर्न कंपाइलर्स के अंदर एक खास बात और है, अगर आप इनलाइन नहीं भी लगाते हैं और वो देखते हैं कि, अ, वो इस चीज को ऑब्जर्व करते हैं कि आपके प्रोग्राम के अंदर वन और टू हार्डली, अ, लाइन का कोड है, तो होगा क्या कि वो उस, अ, फंक्शन को भी इनलाइन मानना शुरू कर देगा। कंपाइलर आपका इनलाइन कीवर्ड के न होते हुए भी इनलाइन मानना शुरू कर देगा। तो ये थी दो चीजें। अब तीसरी बात अगर हम करें तो देखिए, इनलाइन फंक्शन में कौन सी चीजें ऐसी होती हैं जो अगर आप लगाएंगे तो आपका कंपाइलर इनलाइन कीवर्ड के होते हुए भी आपके फंक्शन को इनलाइन नहीं मानेगा। जैसे आपका स्विच स्टेटमेंट है, आपका गो टू कीवर्ड है, या स्टैटिक वेरिएबल्स की बात की जाए, लूप्स की बात की जाए, आप इसके अंदर वाइल लगा दें, फॉर लूप लगा दें, डू वाइल लगा दें, या रिकर्सिव फंक्शंस होते हैं, फंक्शन कॉलिंग इटसेल्फ, है ना, वो क्या होगा, इन सभी चीजों को अगर आप अपने फंक्शन के अंदर यूज करते हैं, इनलाइन फंक्शन के अंदर यूज करते हैं, तो आपका कंपाइलर उसको इनलाइन की तरह ट्रीट नहीं करेगा, आपके फंक्शन को इनलाइन की तरह से ट्रीट नहीं करेगा। अब ये तो बात हो गई इनलाइन फंक्शन की बेसिक टर्मिनोलॉजी की। अब बात करते हैं इसकी सिंटैक्स की। तो सिंटैक्स क्या होती है, सबसे पहले आता है आपका इनलाइन कीवर्ड, फिर आप लगाते हैं return type, like int, float या जो भी आपको लगाना है, अ, रिटर्न टाइप, ठीक है। उसके बाद में आप लेते हैं फंक्शन नेम, वो कुछ भी हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने फंक्शन का नेम क्या लेना चाहते हैं। हालांकि, अ, बहुत सारे प्रोग्रामर्स, अच्छे प्रोग्रामर्स ये बोलते हैं कि आपको आपके फंक्शन का नेम और आपके वेरिएबल का नेम एक रिलीवेंट लेना चाहिए, आपकी फंक्शनैलिटी से जो कोरिलेट करता हो। तो आप यहाँ पे फंक्शन नेम ले सकते हैं। फिर उसके अंदर आप आर्ग्यूमेंट्स ले सकते हैं, अपने फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स जो आपको उसके अंदर, अ, जिस सिग्नेचर में आपको आपका फंक्शन चाहिए, और फिर फंक्शन के स्कोप के अंदर आप अपने फंक्शन का कोड लिख सकते हैं। तो ये थी बेसिक सिंटैक्स। अब समझते हैं इसके प्रोग्राम को। तो ये प्रोग्राम एक आपके सामने गिवन है। इस प्रोग्राम की अगर बात की जाए तो इसके अंदर एक इनलाइन फंक्शन दिया गया है आपको। ये इनलाइन फंक्शन क्या है कि इनलाइन कीवर्ड से शुरू हो रहा है, जैसा कि हमने अभी सिंटैक्स में देखा था। ये हमारा रिटर्न टाइप हो गया, सम हमारे फंक्शन का नाम हो गया, और ये हमारे क्या हो गए, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स हो गए या फॉर्मल पैरामीटर्स हो गए। इस प्रोग्राम के अंदर हो क्या रहा है, सिंगल लाइन का कोड लिखा गया है, और ये सिंगल लाइन का कोड क्या कर रहा है कि रिटर्न कर रहा है जो ये ए और जो बी की वैल्यू आएगी एक्चुअल आर्ग्यूमेंट से, ये उन दोनों का सम करेगा और रिटर्न कर देगा। कहां पर, जहां से इस फंक्शन को कॉल करवाया जा रहा होगा वहां इसको रिटर्न कर दिया जाएगा। अब आपको मालूम है बहुत अच्छे से कि आपका प्रोग्राम मेन से एग्जीक्यूट होता है, तो मेन से समझते हैं। सबसे पहले क्या होगा, आप अपना प्रोग्राम लिखेंगे। प्रोग्राम लिखने के बाद आप इसको कंपाइल करेंगे। तो कंपाइल जब आप करेंगे तो एक बाइनरी एग्जीक्यूटेबल फाइल बनेगी। उसके अंदर होगा क्या कि आपका जो सी आउट है, जहां से ये फंक्शन को कॉल करवाया जा रहा है, आपका कंपाइलर ये देखेगा कि ये, अ, इनलाइन की प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई कर रहा है, तो आपका जो कोड होगा वो कोड यहां पे पेस्ट कर देगा। किसके अंदर, बाइनरी एग्जीक्यूटेबल फाइल के अंदर, आपकी, अ, जो कि सोर्स कोड वाली उसके अंदर नहीं करेगा, लेकिन ये कंपाइलर, कंपाइलेशन के बाद में जो आपको बाइनरी, अ, एग्जीक्यूटेबल फाइल मिलेगी उसके अंदर कर देगा। तो जब आप एग्जीक्यूट करवाएंगे तो आपका जो प्रोग्राम होगा वो बेसिकली मेन से ही शुरू होगा और मेन में खत्म हो जाएगा, कहीं पर भी जंप नहीं करेगा। काम कैसे करेगा, सबसे पहले दो वेरिएबल नम वन और नम टू बनेंगे। नम वन नम टू को मेमोरी दी जाएगी, उनको स्पेस दिया जाएगा, है ना। उसके बाद में क्या होगा, आपके सामने ये डिस्प्ले हो जाएगा, आपकी स्क्रीन पर ये डिस्प्ले हो जाएगा कि प्लीज इनपुट टू नंबर्स, जो भी लिखा है जिस फॉर्मेट में, ठीक उसी फॉर्मेट में ये वन बाय वन प्रिंट हो जाएगा, डिस्प्ले हो जाएगा। फिर होगा क्या, आप सी इन के जरिए आपका प्रोग्राम आपसे इनपुट लेगा, आपसे मतलब यूजर से इनपुट लेगा। तो यूजर इनपुट देगा, सपोज यूजर ने इनपुट दिया, अ, फाइव दिया और उसके बाद में दिया सेवन, तो होगा क्या, नम वन में आ जाएगा फाइव और नम टू में आ जाएगा सेवन।
अब यहां पर सी आउट में सम कॉल नहीं होगा, बल्कि यहां पर ऑलरेडी ये लिखा होगा कि num one plus num two किया जाना है, किसके अंदर, बाइनरी एग्जीक्यूटेबल के अंदर, और किसकी वजह से, इस इनलाइन फंक्शन की वजह से। तो आपके सामने डायरेक्टली प्रिंट हो जाएगा 12 और रिटर्न जीरो आपको मालूम है कि ये आपके मेन को सक्सेसफुली टर्मिनेट करता है। मेन को टर्मिनेशन के लिए ये आप जिसके अंदर भी लगाएंगे वो बताएगा कि आपका जो फंक्शन है या जो आपका मेथड है वो कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर उसका सक्सेसफुली टर्मिनेशन किया जा रहा है। रिटर्न जीरो से टर्मिनेट हो जाएगा आपका। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको मेरा आज का टॉपिक ये अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। अगर आपको मेरा ये आज का video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी मेरे video को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you. आप सभी के सुझाव आमंत्रित रहेंगे।